आज social media हमारे लाइफस्टाइल का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गया है। False information, misleading information India के लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बनता जा रहा है। इंडिया ने Hate Speech में 2016 से लेकर 2020 तक 2% की बढ़ोतरी की है और 2020 में एनसीआरबी ने पाया कि फेक न्यूज़ और र्यूमर्स के रिलेटेड क्राइम्स में 214% की बढ़ोतरी हुई है। इंडिया में मॉब लिंचिंग और कम्युनल वायलेंस जैसे केसेस की ज़्यादातर शुरुआत watsapp के फेक मैसेजेस की वजह से होती है।
बड़ी खबर बता दें, फेक न्यूज को लेकर प्रधानमंत्री की तरफ से कहा गया है कि फैसला वापस लिया जाएगा।
Social media प्लेटफॉर्म पर कुछ पत्रकारों की तरफ से फेक न्यूज फैलाने और उन पर एफआईआर को लेकर।
सूचनाओं को पहले न्यूज की शक्ल में भेजा जाता है। कई महीनों तक फैलाने के बाद उसी सूचना को चुटकुला बनाकर दोबारा भेजा जाता है ताकि आप बार-बार देखते रहें और आपको याद रहे।
Social media कंपनीज के लिए इंडिया एक बहुत बड़ा और प्रॉफिटेबल मार्केट है। इन ऐप्स को बनाया इसलिए गया था ताकि लोग एक दूसरे से बात कर सके, फ़ोटो शेयर कर सके और बहुत कुछ। मतलब एक नज़रिए से देखें तो अपने लोगों के साथ पॉजिटिविटी शेयर करने के लिए इन ऐप्स को बनाया गया था। लेकिन आजकल हो क्या रहा है?
बाद में मोतीलाल नेहरू का नाम शायद मोइनुद्दीन मैंने पढ़ी हूँ ऐसा कुछ।
नाम मोइनुद्दीन था। ये कहाँ पढ़ा आपने?
अ, सर मैंने गूगल में सर्च करी थी एक बार, मैंने इसे पढ़ी थी, कुछ ऐसा पोस्ट आया था, पढ़ी हूँ, मुझे ऐसा कुछ ध्यान है शायद।
मैंने इसे social media पे देखा होगा।
Social media पे देखा होगा कि राहुल गांधी का नाम है राहुल विंसी।
विंसी।
ये वीडियोस भले टीवी या यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म्स पर दिखाए जाते हैं, लेकिन इनको शेयर इन्हीं watsapp, Instagram जैसे प्लेटफॉर्म्स पर किया जाता है। आज social media हमारे लाइफस्टाइल का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गया है। रोज़ हम न जाने कितने मैसेजेस, वीडियोस या पोस्ट को देखते हैं। हम पूरे दिन में न्यूज़पेपर नहीं देखते, लेकिन फेसबुक और Instagram पर जो पोस्ट शेयर किए जाते हैं वो ज़रूर देखते हैं। लोग social media पे इतने रिलाई करने लगे हैं कि उनको लगने लगा है कि watsapp ग्रुप पे किसी पहचान वाले ने भेजा हुआ मैसेज बिल्कुल सच है। वो उस पर बिना कोई संदेह विश्वास कर लेता है। हो सकता है ये पहचान वाला व्यक्ति आपका दोस्त हो या रिश्तेदार या कोई रिस्पेक्टफुल पोजीशन में बैठा हुआ इंसान। फेसबुक, Instagram पर भी कुछ ऐसा ही हाल है। किसी इन्फ्लुएंसर के पेज पे पोस्ट किया गया इन्फॉर्मेशन हमें बिना कोई डाउट सही लगने लगता है। हम अक्सर ऐसे पेजेस को फॉलो करते हैं जिनसे हमारी विचारधारा मिलती जुलती है। ये पेजेस जो है वो डायरेक्टली कोई हेट कंटेंट तो पोस्ट नहीं करते, लेकिन ऐसे चीज़ें ज़रूर पोस्ट करते हैं। हमें लगने लगता है कि हम ही सबसे महान हैं और हमारे बराबरी में कोई नहीं है। बहुत से लोग में एक ओवर नेशनलिज्म वाली एक भावना आ जाती है।
हम में से काफ़ी कम लोग हैं जिनके दिमाग में एक सेकेंड थॉट आता है कि इस इंफॉर्मेशन का सोर्स क्या है, क्या वाकई में ये भेजा हुआ मैसेज सही हो सकता है, मुझे एक बार चेक कर लेना चाहिए। False information, misleading information India के लिए एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बनता जा रहा है और आज ये सिर्फ social media तक सीमित नहीं रहा। काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स, वेबसाइट्स आजकल ये फेक न्यूज़ फैलाने का काम बड़े आराम से कर रहे हैं और ये कर इसलिए रहे क्योंकि इनको पता है कि मार्केट में इसकी काफ़ी डिमांड है। दोस्तों, फेक न्यूज़ जो है वो दो टाइप्स की होती है। एक जो बिल्कुल बेसलेस है, जिनका कोई वजूद ही नहीं है, और दूसरी जो सही है मगर आपको गलत तरीके से बताई जाती है। जैसे एग्जाम्पल, 2020 में टीवी नाइन भारतवर्ष ने ये कह दिया था कि महाराष्ट्र के लोगों को टमाटर खाना बंद कर देना चाहिए क्योंकि टमाटर में एक खतरनाक वायरस पाया गया और जो भी ये टमाटर खाएगा वो बीमार पड़ जाएगा। अब ये बिल्कुल बेसलेस है, मतलब कुछ भी। अब ये दूसरा पोस्ट देखिए, Instagram और फेसबुक पर ये शेयर किए जाने वाला पोस्ट ये कहता है कि हमारे history बुक्स में छोला, गुप्ता, maratha ऐसे अधिकतर साम्राज्य के बारे में नहीं बताया जाता है। तो फिर ये सब क्या है? माइक्रोसॉफ्ट की डिजिटल सिविलिटी इंडेक्स के अकॉर्डिंग इंडिया ने हेट स्पीच में 2016 से लेकर 2020 तक 2% की बढ़ोतरी की है। अफवाहें, स्कैम्स, फ्रॉड्स, इन सब में 2017 से लेकर 2020 तक 5% की बढ़ोतरी की है। और डिस्क्रिमिनेशन यानी भेदभाव को लेकर 2016 से लेकर 2020 तक 6% की बढ़ोतरी की है। तो सिविलिटी इंडेक्स के सर्वे के दौरान ये भी सामने आया कि लगभग 60% भारतीयों ने ग्लोबल एवरेज 57% के मुकाबले फर्जी खबरें देखी है। ठीक है दोस्तों, हम में से आज कई लोगों के लिए फेक न्यूज़ बस एक watsapp का फॉरवर्ड मैसेज या Instagram फेसबुक का एक शेयर्ड पोस्ट है, लेकिन कई लोगों के लिए ये लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन बन जाता है। जैसे 2017 में एक फेक watsapp फॉरवर्ड की वजह से झारखंड में अलग-अलग जगहों पर 5 मासूमों की हत्या कर दी गई थी। 2018 में 3 लोग तमिलनाडु में मारे गए, झारखंड में फिर से 4 लोग मारे गए और महाराष्ट्र में 7 और कर्नाटका और मध्य प्रदेश में एक-एक, तो टोटल 21 लोग किसी की गैर जिम्मेदारी और अंधविश्वास के शिकार बन गए।
2018 में पब्लिश किया गया ये प्रिंट का जो आर्टिकल है, वो मरने वाली की संख्या तो 31 बताता है, 31 बताता है। ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं। मैंने डेटा ढूँढने की कोशिश की, मगर भारत सरकार ऐसे इंसिडेंट्स को ट्रैक नहीं करता और एनसीआरबी के पास इसके रिलेटेड भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, कोई आंकड़े नहीं है। 2018 में फाइनली एनसीआरबी ने फॉल्स फेक र्यूमर्स को एज अ क्राइम रिकॉर्ड करना शुरू किया और 2020 में एनसीआरबी ने पाया कि फेक न्यूज़ और र्यूमर्स के रिलेटेड क्राइम्स में 214 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है। 2020 में महाराष्ट्र के पालघर डिस्ट्रिक्ट में दो साधुओं की हत्या कर दी गई थी और तो और हत्या के बाद social media पर इस इंसिडेंट को एक कम्युनल एंगल दिया जा रहा था। मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन और फेक न्यूज़ के वजह से लॉस ऑफ लाइफ तो होता ही है, लेकिन कुछ मैसेजेस और पोस्ट ऐसे भी होते हैं जिनके वजह से हम सब में कम्युनल डिसहार्मनी आ जाती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए 2013 में एक फेक वीडियो के वजह से उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में सांप्रदायिक हिंसा दंगे हो गए थे। काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशंस, जो कि एक USA based non profit organisation है, वो लिखते हैं कि इंडिया में मॉब लिंचिंग और कम्युनल वायलेंस जैसे केसेस के ज़्यादातर शुरुआत watsapp के फेक मैसेजेस की वजह से होती है। अब इस स्टेटमेंट को और अच्छे से समझने के लिए हम यहाँ पे MIT Institute of Data Systems and Society और आईआईटी खड़गपुर द्वारा पब्लिश किए गए इन रिसर्च पेपर्स को देखते हैं। इन पेपर्स में ये लिखा गया है कि इंडियन watsapp यूज़र्स लोगों को भड़काने के लिए डर पैदा करने वाले मैसेजेस का यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि डायरेक्ट वायलेंस को प्रवोक करना, नफ़रत से भरे पोस्ट शेयर करना एक क्रिमिनल ऑफेंस है। ये लोग अपने पॉलिटिकल प्रोपोगंडा फैलाने के लिए फियर स्पीच का यूज़ करते हैं। 2019 के जनरल इलेक्शंस के दौरान 5010 watsapp ग्रुप का सर्वे किया गया, जिनमें 14,26,482 पोस्ट थे और 1,09,542 यूज़र्स। रिसर्च के दौरान ये पाया गया कि हर पाँच में से एक मैसेज इन ग्रुप्स पर डर पैदा करने वाला था। कैसा डर भाई? तो ऐसा डर कि एक community के वजह से दूसरी community खतरे में है, एक community विक्टिम है तो दूसरी community क्रिमिनल है। और इन मैसेजेस में रिपीटेडली, ठीक है, repeatedly aggression, hate, crime, fighting, negative emotions, ऐसे टॉपिक्स बार बार यूज़ किए जा रहे हैं। अगर आपको देखना है कि social media की ये जो नेगेटिविटी है वो कैसे हम सबको इम्पैक्ट कर रही है, तो आप इस आठ साल की लड़की बृंदा जैन और सोलह साल के लड़के जिष्णु बरुआ को देखिए।
जैन जिसने एंबुलेंस विज नाम का एक एप्लीकेशन बनाया और जिष्णु जिसने जिष्णु लाइट बैक का एक ऐप बनाया। ये दोनों भी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बुली बाई और सूली डील्स जैसे ऐप्स बना सकते थे, लेकिन लकीली ये बच्चे श्वेता सिंह और विशाल कुमार झा जैसे किसी नेगेटिव social media हैंडलर के इन्फ्लुएंस में नहीं थे। 2015 की मिलिट्री ऑफ साइबर रिपोर्ट्स ये कहती है कि टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आईसिस इंटरनेट और social media को यूज़ करती थी अपना प्रोपोगंडा फैलाने के लिए, यंग पीपल को रिक्रूट करने के लिए। बहुत से बच्चे इसका शिकार बने, लेकिन मुंबई में रहने वाला अब्दुल्ला खान इसका शिकार नहीं बना, बल्कि इसको गूगल से 1.2 करोड़ जॉब की ऑफ़र मिली। अब बंदे ने ना जे डबल ई दिया था, ना कोई एंट्रेंस दिया था, ना ही आई I T pass out है। अब आई होप आपको एक डिफरेंस समझ आ रहा है कि डिफरेंस कहाँ है, हमारे दिमाग में है। ये ना ही किसी धर्म में है, ना ही किसी धर्म ग्रंथ में है। ये डिफरेंस जो है हमारे दिमाग में है। तो मेरे वीडियो ज़्यादातर 18 से 24 साल वाले बुद्धिजीव देखते हैं, लेकिन अगर कोई पेरेंट इसे देख रहा है तो प्लीज़ यार एक बार अपने बच्चों से इस बारे में ज़रूर बात करिए। देखिए कहीं वो इस negative social media handler influencer के चपेट में तो नहीं आ गया है। फेक न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन को बढ़ने से रोकने का सबसे बढ़िया तरीका जो है वो है कॉमन सेंस। बस एक बार फॉरवर्ड या शेयर करने से पहले सोचो कि क्या ये सही है। तो गूगल तो हम सबके पास है, बस एक बार क्रॉस वेरीफाई कर लो यार। ऐसे तो अपने क्रश का आईडी Instagram या फेसबुक पर एकदम एक्सपर्ट की तरह ढूंढ निकालते हो, तो ये सब तो बहुत ही सिंपल है। ये ऑल्ट न्यूज़ सबसे बढ़िया प्लेटफॉर्म है जो फेक न्यूज़ को चेक करने के लिए हमारी मदद करता है। या फिर आप जो है वो द क्विंट का वेबकूफ करके जो है उसे भी यूज़ कर सकते हो Facts चेक करने के लिए। तो अगर आपको लगता है कि यार ये चाचा के इस फॉरवर्ड मैसेज में कुछ तो गड़बड़ है, तो कन्फ्रंट कीजिए, उस मैसेज का सोर्स पूछिए और चाचा से रिक्वेस्ट करिए कि प्लीज़ ऐसे फेक न्यूज़ फॉरवर्ड ना करें। देखिए इसमें कोई शर्म या डिसरिस्पेक्ट वाली बात तो है नहीं। इस बढ़ते फेक न्यूज़ हेट कंटेंट की चेन को सिर्फ आप और मैं मिलके नहीं रोक पाएंगे, हम सब यंग जनरेशन को मिलके इसे रोकना होगा। तो बस यार आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। फेक न्यूज़ की जगह इसी को शेयर कर लीजिए। और आप अगर नए हो तो वो जो लाल बटन है सब्सक्राइब वाला उसे दबा दीजिए। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you for listening. जय हिंद।